हैदराबाद में सनराइजर्स बनाम गुजरात टाइटंस के मुकाबले में एक भी गेंद फेंकी नहीं जा सकी क्योंकि बारिश ने खेल बिगाड़ दिया। इस परिणाम से SRH को महत्वपूर्ण एक अंक मिले और टीम प्लेऑफ के लिए क्वालीफाई कर गई। 2020 के बाद SRH की टीम पहली बार प्लेऑफ में पहुँची है। 2020 में जब पिछली बार हैदराबाद की टीम प्लेऑफ में पहुँची थी तो गुजरात की टीम में शामिल केन विलियम्सन SRH में ही थे। बारिश के कारण मैच रद्द होने के बाद विलियम्सन को उप्पल स्टेडियम में सनराइजर्स की मालकिन काव्या मारन से मिलने का मौका मिला। विलियम्सन हैदराबाद के कप्तान भी रह चुके हैं। काव्या और विलियम्सन एक दूसरे को देख काफी खुश नजर आए। दोनों ने एक दूसरे को गले भी लगाया। सनराइजर्स हैदराबाद के फिलहाल तेरह मैचों में से पंद्रह अंकों के साथ तीसरे स्थान पर रहने के कारण प्लेऑफ के लिए क्वालीफाई करने वाली तीसरी टीम बन गई। सनराइजर्स हैदराबाद ने 2016 में अपना पहला और आखिरी खिताब जीता था। उनका अगला मुकाबला पंजाब किंग्स के खिलाफ है।